नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको फॉरेस्ट गार्ड का एक डेटा आपके सामने रखने वाला हूं। क्या डेटा, जिससे दोस्तों यहाँ पर एनालिसिस करने के बाद में आप खुद एक कट ऑफ का आइडिया लगा सकोगे कि यहाँ इतनी कट ऑफ जा सकती है। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, मैं यहाँ पर एक एक छोटी छोटी बात आपके सामने रखने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं एक भर्ती की बात करता हूँ, किसकी, वनपाल की। किसकी, वनपाल भर्ती की। दोस्तों यहाँ पर टोटल 150 पद थे। कितने, 150 पद, जो कि टीएसपी और नॉन टीएसपी दोनों को मिलाकर टोटल 150 पद थे। दोस्तों मेरी बात पूरी सुनिएगा एक बार। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए दो गुना कैंडिडेट को बुलाया गया था, मतलब 300, मतलब 300 स्टूडेंट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कल एक नोटिस आया था, कल एक नोटिस आया था, इनमें से दोस्तों 12% लगभग यहाँ पर 12% अनुपस्थित थे, यानी कि 300 में से टोटल 35 स्टूडेंट, 300 में से 35 स्टूडेंट वो एब्सेंट हो गए थे, जिनमें से नॉन टीएसपी के 28 और टीएसपी के 7 स्टूडेंट। दोस्तों ये 35 स्टूडेंट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए गए नहीं है। तो यहाँ पर एक नया नोटिस आया है कि इनको लिए यहाँ पर एक और अंतिम तिथि जारी की है, जिससे यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जा सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यानी कि 300 में से 35 स्टूडेंट और एब्सेंट रह गए थे। तो दोस्तों अब यहाँ से जो फॉरेस्ट गार्ड है वहां पर लगभग यहाँ पर 6000 जो बॉयज और गर्ल्स है वो यहाँ पर लगभग 6000 फिजिकल में पास हुई है। लगभग दोस्तों एक आइडिया की मान लेते हैं कि 6000 अगर पास होती है तो दोस्तों अगर 6000 का अपन इस हिसाब से आइडिया ले, मतलब 12% का, तो यहाँ पर 720, 720 स्टूडेंट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं जाएंगे। मतलब अगर इस हिसाब से अगर अपन लेते हैं दोस्तों, वैसे तो और भी जो बढ़ते हैं उसमें लगभग 4 से 5% लगभग जाते नहीं है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। लगभग दोस्तों यहाँ पर 720 निकल कर आता है, लेकिन अपन फिर भी माने कि 6000 तो पास नहीं करेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, क्योंकि यहाँ पर 2600 कुछ अपनी वैकेंसी है, तो लगभग यहाँ पर 5300 के आसपास है जो पास करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर मेरा मानना है कि 500 स्टूडेंट, 500 स्टूडेंट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भी नहीं जाएंगे। कितने स्टूडेंट, 500 स्टूडेंट, कितने में से, 5300 में से। लगभग दोस्तों मेरा एक आइडिया है, इस हिसाब से बता रहा हूं, जैसे कि वनपाल में यहाँ पर अभी जो नया नोटिस है उसके हिसाब से। और दोस्तों आप देख सकते हैं कि अभी रीट का रिजल्ट आ रहा है दिनों दिन, और दोस्तों रीट में भी बहुत सारे स्टूडेंट का सिलेक्शन हो रहा है और यहाँ पर पुलिस में भी बहुत सारों का सिलेक्शन हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर सारे स्टूडेंट जो रीट वाले और पुलिस वाले अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे और अगर उनका यहाँ पर रिजल्ट आता है तो वो दोस्तों उसके बाद में यहाँ पर फॉरेस्ट गार्ड की वेटिंग लिस्ट आने के यहाँ पर पूरे पूरे चांस वो बनते हैं। तो दोस्तों ये थी यहाँ पर एक मेरी तरफ से छोटी सी जानकारी। अगर दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।